नमस्कार, Capital TV Bihar के खास प्रोग्राम दो टूक में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दो टूक में हम आपको बताने की कोशिश करेंगे कि असल में सियासत में जो घटनाएं हो रही है उसके मूल में क्या था, क्या थी वो बुनियाद जिस पर वो खड़ी हुई वो खबर, और उस खबर का क्या हो रहा है असर, इस पर हम बात करने जा रहे हैं। तो दो टूक की शुरुआत हम कर रहे हैं नीतीश कुमार के सपने के टूटने का। आप कहेंगे कि कौन सा सपना नीतीश कुमार का टूट गया? तो सपना तो टूटा है नीतीश कुमार का, और वो सपना है लोकसभा के साथ बिहार विधानसभा का चुनाव कराने का। आरजेडी के साथ जो तालमेल था, दो तिहाई बहुमत थी सरकार की, इसके बावजूद नीतीश कुमार उस पाले से इस पाले में आए, महागठबंधन से एनडीए में आए। वजह क्या थी? दो ही चीज थी, विधानसभा भंग करते हैं, साथ साथ चुनाव कराने की सिफारिश कर देते हैं। लेकिन आरजेडी वाले नहीं माने, बोले ऐसा संभव नहीं है, ऐसा आप मत करिए। नीतीश जी को गुस्सा आया, पलट गए, आ गए एनडीए खेमे में, और एनडीए के साथ जो सरकार बनी उसकी शर्त यही थी कि विधानसभा को भंग करेंगे, साथ साथ चुनाव कराएंगे। लेकिन अब तो बाजी हाथ से लगती ही चली गई। तो क्यों बाजी हाथ से निकल गई और किस तरह से टूटा है नीतीश कुमार का सपना, इसको थोड़ा विस्तार से समझिए। देखिए, कल लोकसभा चुनाव का ऐलान होने वाला है। कल चुनाव आयोग एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करेगा तीन बजे, उसमें पूरे देश में चुनाव किन किन चरणों में होना है इसका ऐलान हो जाएगा। मतलब कि चुनाव की डुगडुगी बज जाएगी कल तीन बजे के बाद से। कोड ऑफ कंडक्ट लग जाएगा, आचार संहिता लग जाएगी, उसके बाद क्या होगा आप जानते हैं। तो अगर लोकसभा के साथ बिहार विधानसभा का चुनाव होना था तो ये इस ऐलान से पहले ही इसकी तैयारी होनी थी, उसकी सूचना चुनाव आयोग को जानी थी ताकि चुनाव उस आयोग उसकी तैयारी कर सके। लेकिन ऐसा बिहार के मामले में कुछ नहीं हुआ। देखिए, कल जब घोषणा होगी तो कुछ राज्यों के विधानसभा चुनावों की भी घोषणा होगी जो साथ साथ लोकसभा चुनाव के साथ होते आए हैं, लेकिन बिहार विधानसभा का चुनाव साथ साथ होगा ये अब खारिज हो गया, यानी नीतीश कुमार का ये सपना टूट गया। बार बार इसका जिक्र होता है कि आखिर नीतीश कुमार ऐसा चाहते क्यों थे, कौन सी ऐसी बात थी। अगर दो टू का आप समझें तो बात यही थी कि उनकी बार्गेनिंग ताकत बनी रहे बिहार में, बिहार के सियासत में और दिल्ली के सियासत में।
साथ साथ चुनाव होंगे तो प्रॉपर सीट मिलेगा। 100 से ज़्यादा सीटों पर जनता दल यूनाइटेड लड़ती, 100 से ज़्यादा सीटों पर बीजेपी लड़ती। फिर जो ये तीसरे नंबर की पार्टी की जो पीड़ा और दंश है नीतीश कुमार का, वो खत्म हो जाता है जाता है। लेकिन अब तो लोकसभा चुनाव का ऐलान कल सवेरे सवेरे तीन बजे हो जाएगा, तो उसके बाद तो कुछ संभव है ही नहीं। अब तो लोकसभा चुनाव के बाद जब कभी भी परिस्थितियां जैसी राजनीतिक बनेगी उस हिसाब से बिहार विधानसभा का चुनाव होगा। वैसे शेड्यूल में तो 25 में इसको होना ही होना है। तो वो जो एक बात नीतीश कुमार के दिल में थी, जो सपना उन्होंने संजोया था कि हम साथ साथ चुनाव करा लेंगे तो हम उस 45 वाले जो बैरियर लगा हुआ है, तीसरे नंबर की पार्टी का जो टैग लगा हुआ है जनता दल यूनाइटेड का, उस टैग से हम बाहर आ जाएंगे। हम पहली नहीं तो दूसरी नंबर की पार्टी जरूर बिहार में बन जाएंगे। अभी लोग कहते हैं कि तीसरे नंबर की पार्टी है, फिर भी नीतीश कुमार मुख्यमंत्री बने हुए हैं। खुद उनको बुरा लगता है इन चीज़ों का। कई बार ऑफ the record अपने लोगों के बीच ये बात कह भी चुके हैं। इसलिए वो कहते हैं कि मैं मुख्यमंत्री बनना नहीं चाहता था, लेकिन भाजपा के दबाव में मुझे मुख्यमंत्री बनना पड़ा। क्योंकि वो जानते हैं कि एक आम आदमी जिसको राजनीति की थोड़ी सी भी समझ है, वो वो ज़रूर कहेगा कि जिसके साथ 45 विधायक है वो मुख्यमंत्री क्यों बना हुआ है। इसका मतलब कि सत्ता का लोभ है, कुर्सी का लोभ है, और नीतीश कुमार इस तरह के आरोपों से बचने की कोशिश करते हैं। वो नहीं चाहते कि उनके इमेज को इस तरह का कोई दाग लगे। तो विधानसभा चुनाव अब बिहार में साथ साथ नहीं होंगे लोकसभा चुनाव के साथ, ये चीज़ें अब फाइनल हो चुकी है। तो नीतीश कुमार का एक सपना टूटा है। तो दो टूक कहें तो बीजेपी अपने चाल में सक्सेस हुई। उन्होंने जो चक्रव्यूह रचा नीतीश को लेके, उस चक्रव्यूह में नीतीश कुमार फंस गए। वो चाह कर भी अब उससे बाहर नहीं जाते सकते हैं। अब तो लोकसभा का चुनाव है, किसको कितनी सीटें आएगी ये तो अलग कहानी है, लेकिन विधानसभा को लेके जो नीतीश कुमार की एक चाहत थी कि ज़्यादा से ज़्यादा सीटों पर लड़े। देखिए, नीतीश कुमार जानते हैं अच्छी तरीके से, राजनीतिक विज्ञान समझने वाला एक आम आदमी भी समझता है कि लोकसभा चुनाव के बाद नीतीश कुमार की बार्गेनिंग पावर कम हो जाएगी। अब वो डिक्टेट नहीं कर पाएंगे चीज़ों को, जिस तरह से वो डिक्टेट करते रहे हैं पिछले 18 सालों से बीजेपी को, वो डिक्टेटिंग का पावर नीतीश कुमार का घटने वाला है। क्योंकि एक बार अगर नरेंद्र मोदी की सरकार दिल्ली में बन गई तो बिहार को लेकर भाजपा अपने फैसले अपने हिसाब से तय करेगी। बिहार में क्या होना है, किसको मंत्री बनना है, किसको सरकार चलानी है, मुख्यमंत्री, यहाँ तक कि मुख्यमंत्री कौन होगा अगला, क्या नीतीश कुमार को रिप्लेस करके भाजपा अपना मुख्यमंत्री बना देगी, तमाम संभावनाएं खुल जाएगी एक बार नरेंद्र मोदी की सरकार दिल्ली में बन जाती है तो।
तो ये कहानी नीतीश कुमार को कहीं ना कहीं से सालती है कि वो चाह कर भी अपना ये काम नहीं करा सके। देखिए, आपको ध्यान होगा जब प्रधानमंत्री के साथ वो मंच शेयर कर रहे थे, जो बार बार वो सफाई दे रहे थे कि हम बीच में कुछ दिन के लिए गायब हो गए थे, अब हम आपके साथ हैं, बस बिहार का कुछ काम जो बचा हुआ है वो सब हो जाए। तो उन बचे हुए कामों में <laughs> ये सब काम भी शामिल था, लेकिन वो काम नहीं हुआ। बिहार विधानसभा का चुनाव अब साथ साथ नहीं हो रहा है लोकसभा चुनाव का, क्योंकि कल ही लोकसभा चुनाव का ऐलान हो जाएगा, कोड ऑफ कंडक्ट लग जाना है। अब जो होगा वो आगे की कहानी है। मतलब साफ है कि भाजपा अपने मकसद में कामयाब रही और आगे की जो अब राजनीति बिहार में होगी, आगे की जो सियासत बिहार में होगी, उसमें भाजपा अब निश्चित तौर पर केवल कहने के लिए नहीं, एकदम जमीनी और व्यावहारिकता के आधार पर बड़े भाई की भूमिका में होगी, अब वो छोटे भाई की भूमिका में नहीं होगी। तो मामला साफ साफ है, एकदम दो टूक है कि भाजपा अब बड़े भाई की भूमिका में आ चुकी है और छोटे भाई की भूमिका में नीतीश कुमार हैं। उनका जो बार्गेनिंग पावर है वो कल के बाद से कम होना शुरू होगा और जब लोकसभा चुनाव के नतीजे आ जाएंगे उसके बाद वो पावर कितना रह जाएगा ये देखना भी बड़ा दिलचस्प होगा। तो दो टूक में आज के लिए बस इतना ही। कल फिर मिलते हैं नए एपिसोड के साथ। आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।